स्वागत है बच्चों आपका SelfStudy के चैनल में। और आज हम अपनी english grammar की जो Semi Verb हमने पार्ट वन किया था, आज हम उसका सेकंड पार्ट करने वाले हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट है Semi Verb ये, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेंगी। देखिए, ये वाला जो लेक्चर है या फिर ये वाली जो वीडियो है वो उन लोगों को अच्छे से समझ में आएगी जिन्होंने पुरानी वीडियोस ऑलरेडी देख रखी हैं, और अगर नहीं देखी है तो जाकर देखिए, क्योंकि इसमें कॉन्सेप्ट ऐसे आने वाले हैं जैसे मैंने आप लोगों के सामने डिस्कस कर रखा है कि जीरंड क्या है, Present Participle क्या है, एडजेक्टिव, वर्ब, हम इसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, तो वो वाली चीज़ें आएंगी। अब ये english grammar में हम जो प्रोनाउन कर रहे थे, प्रोनाउन करते करते हमें कहीं पर बेसिक की ज़रूरत आ पड़ी तो वो करवा रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल से लास्ट वीडियो में इसको रखने वाला हूँ बेसिक के मामले में। फिर इसके बाद हम अपना प्रोनाउन, रिलेटिव प्रोनाउन स्टार्ट होगा, वो कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले मैंने लगभग छः या सात जो प्रोनाउन के टाइप हैं वो आप लोगों को कवर करवा दिए हैं। अब आने वाली जो वीडियो होंगी अब हम उसमें प्रोनाउन को देखेंगे, फिर उसके बाद उसकी प्रैक्टिस देखेंगे। तो आज इस वीडियो को देखते हैं और इस वीडियो में मैं आप लोगों को Semi Verb, देखिए मैंने आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझाया था ना कि Semi Verb कहते किसको है। सेमी का मतलब होता है आधा और वर्ब का मतलब होता है क्रिया, यानी अर्ध क्रिया। ये पार्ट टू है, पार्ट वन मैं करवा चुका हूँ अपनी पिछली वीडियो के अंदर। ओके, ज़्यादा स्पीड से नहीं बोलता हूँ, मुझे लग रहा है कि मैं ज़्यादा स्पीड से बोल रहा हूँ। अब यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस आपके सामने दिए हैं। She started singing in the class, वो उसने गाना शुरू कर दिया क्लास के अंदर। She saw a singing parrot, she started singing a song, she wants to watch a movie. तो यहाँ पर आप लोगों के सामने जो सेंटेंस दिए हैं, यहाँ पर आप लोग एक काम करिए कि वीडियो को पॉज करिए और अपनी तरफ से अपनी एक बार फर्स्ट ट्राई आप करिए कि इन सेंटेंसेस को क्या आप ब्रेक कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। अगर आप कर पा रहे हो तो बहुत अच्छी चीज़ है, नहीं कर पा रहे तो आपको सीखने को मिलेगा, आपको ये जानने को मिलेगा कि आप में दिक्कत कहाँ आई है, कहाँ आप अटके हैं, क्या आपको सीखना है। तो करिए पॉज। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने ये पॉज करके वीडियो जितने भी आपके सामने जो चार सेंटेंसेस इनको ब्रेक करने की कोशिश की होगी। और अब मैं आप लोगों को एक एक करके सेंटेंस करवाता हूँ और एक बढ़िया कॉन्सेप्ट आपको सीखने को मिलेगा कि Semi Verb कहते किसको हैं, जीरंड के बारे में आपको अब अच्छे से जानने को मिलेगा, Present Participle के बारे में जानने को मिलेगा, Infinitive के बारे में जानने को मिलेगा। तो पहला सेंटेंस है she start, she started singing in the class. अब यहाँ पर मैंने कहा आपको, चल रहा है ना, हाँ, मैंने आप लोगों को कहा था कि कोई भी सेंटेंस अगर हमें ब्रेक करना है तो ब्रेक करने की शुरुआत करनी होती है हमें वर्ब से। अब इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, काफी सारे बच्चों के दिमाग में जाएगा कि सर एक तो ये स्टार्टेड है और एक ये सिंगिंग है। अब यहाँ पर सिंगिंग के ऊपर काफी सारे बच्चे अटक गए होंगे, यार सिंगिंग भी तो वर्ब होती है, हमने बहुत बार देखा है। तो थोड़ा सा मैं आप लोगों को रिवाइज करवा देता हूँ कि मैंने आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट करवाया था कि वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीन काम करती है। तीन काम बोले तो कौन से करती है? एक तो है वर्ब बनने का, एक है एडजेक्टिव बनने का और एक है नाउन बनने का। ये तीन काम करती है, मैंने आप लोगों को कहा था। अब एक एक करके इस सेंटेंस में जो ये सिंगिंग है इसका काम देख लेते हैं कि तीनों में से कर क्या रही है। पहले पे आते हैं वर्ब। अगर ये सिंगिंग वर्ब है तो आपको मैंने बताया था कि अगर कोई भी वर्ब उसके साथ आईएनजी आता है तो हमेशा उसके साथ कोई हेल्पिंग वर्ब होती ही होती है, तब उसके साथ वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी आ पाती है। ये क्यों होता है? देखिए इसको और क्लियरिफाई करेंगे जब हम टेंस के ऊपर जाएंगे। तो यहां पर इतना समझ लो कि जब भी हेल्पिंग वर्ब आएगी, देखिए हेल्प करने के लिए आती है, तो हमारे पास तीन टेंस होते हैं ना, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। ये जो तीन टेंस होते हैं इन तीनों में इसका कंटिन्यूस अगर आप देखेंगे तीनों का, तो उन तीनों में वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी, ये तीनों में चलती है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि पास्ट की बात हो रही है, प्रेजेंट की बात हो रही है, फ्यूचर की बात हो रही है? जो इनसे पहले हेल्पिंग वर्ब आ रही होती है हम उसी से तो पहचानते हैं कि ये हेल्पिंग वर्ब है, इस ये पास्ट का सेंटेंस है, ये प्रेजेंट का है, ये फ्यूचर का है। जैसे पास्ट में वॉज वर आ रहा होगा, प्रेजेंट में इज एम आर आ रहा होगा, फ्यूचर में विल शैल बी आ रहा होगा। तो यहाँ पर इनकी हेल्पिंग वर्ब से ही हम पहचान पाते हैं। अगर ये सिंगिंग अगर यहाँ पर वर्ब होती तो ऑब्वियसली इसके पहले कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब होती। इतनी चीज क्लियर आई। तो यहां पर हमें समझ में आया कि सिंगिंग तो यहां पर वर्ब है नहीं। दूसरा आते हैं एडजेक्टिव के ऊपर, और जब भी ये वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी बन एडजेक्टिव का काम करते तो मैंने इसको कहा था कि आप ना इसको एक काम कर लीजिए, आप इसको कह लीजिए कि Present Participle, Present Participle का नाम दे दीजिए। मैंने बस एक नाम देने को कहा था कि Present Participle, आप उसको कह लीजिए जो एडजेक्टिव के तरीके से काम कर ले, कोई भी जो ऐसी वर्ब जो वो उसके साथ आईएनजी का आईएनजी लगा हुआ होता है। अगर आप इसे एडजेक्टिव बोलते हो तो याद करिए कि मैंने कहा था कि एडजेक्टिव वो होता है जो किसी नाउन या प्रोनाउन के बारे में बता दे। ऑब्वियसली एडजेक्टिव का काम क्या है? एडजेक्टिव एक विशेषण है जिसका काम ये होता है कि वो संज्ञा सर्वनाम को उसके बारे में विशेषता बताए, विशेषता इन द सेंस कि उसके बारे में कुछ बता दे, जैसे हिंदी में होता है। अब इंग्लिश में भी एडजेक्टिव वही काम कर रहा होता है कि ये नाउन या प्रोनाउन के बारे में बताएगा, क्वालिफाई करेगा। अगर आप इसको एडजेक्टिव बोल रहे हो तो यहां पर ये किसके बारे में बता रहा है? कोई नाउन या प्रोनाउन तो है नहीं। अब एडजेक्टिव के बारे में छोटी मोटी बात देखिए, अब यहाँ पर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं कि सर इसको एडजेक्टिव बोल क्यों नहीं सकते, सर नाउन प्रोनाउन तो ये रहा, इसके बारे में बता नहीं सकता। तो मैंने कहा था कि एडजेक्टिव की पोजीशन होती है। एडजेक्टिव एक तो नाउन के जस्ट बाद में लग सकता है यहाँ पर, या एक नाउन के जस्ट पहले लग सकता है, या एक अगर लिंकिंग वर्ब आ रही हो तो उसके बाद आ सकता है। तो वो वाला मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था। तो अब ये सारी चीजें अगर मैं यहाँ पर बताने लगूंगा तो वीडियो बहुत ज्यादा लेंथी बन जाएगी, कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा हो जाएंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं ये कह रहा हूँ कि ये एडजेक्टिव ही नहीं है क्योंकि किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई नहीं कर रही है। वो तीन कंडीशंस याद हैं, अगर आप लोगों ने वीडियो देखी तो आपको पता चलेगा, उन तीन कंडीशन में ये एडजेक्टिव बन ही नहीं पाएगी। तो ये एडजेक्टिव के तरीके से भी यहाँ पर काम नहीं कर रही है। तो एक बचता है, ये है नाउन।
अब जब भी वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी अगर नाउन का काम कर देती है तो उसको कहते हैं हम जीरंड। क्लियर? अब कैसे है ये नाउन, जरा देखो, शी स्टार्टेड सिंगिंग, उसने क्या शुरू कर दिया? आप व्हाट का रिप्लाई देके देखिए ना वर्ब से। देखिए आप यहाँ पर ये सिंगिंग जो है वो तीन, दो, तीन काम करती है, तीन में से दो काम तो कर नहीं रही, ऑब्वियसली एक काम बचा वही काम करेगी, ये जीरंड ही बन पाएगी। अगर ये जीरंड बन पाई तो इसको नाउन कहना पड़ेगा, अगर इसको नाउन कहा तो इस स्टार्टेड वर्ब का रिसीवर ये बन जाएगा और यहाँ पर इसको हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे। इतनी चीज क्लियर। इन प्रीपोजिशन है, क्लास इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, इतनी चीज क्लियर होगी यहाँ पे। तो सिंगिंग यहाँ पर जीरंड हो गया, ये ऑब्जेक्ट है, ये नाउन कहेगा हम इसको। स्टार्टेड यहाँ पे वर्ब है, किसने स्टार्ट कर दिया? शी ने स्टार्ट कर दिया, तो शी क्या बनेगा? सब्जेक्ट बनेगा। तो ये वाला कॉन्सेप्ट था हमारे सामने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी तो आने वाला है, अभी ये मैंने सिर्फ एक तरीके की शुरुआत कराई है कि यहां पर क्या होने वाला है। आगे चलिए जरा, अब यहां देखिए, she saw a singing parrot. भाई एक उसने कैसा तोता देखा? उसने गाता हुआ तोता देखा। अब यहां पर देखिए, यहां पर वर्ब क्या है? फिर से क्वेश्चन उठते हैं कि सर ये सिंगिंग वर्ब हो सकती है क्या? अरे याद करिए, अभी मैंने बोला अगर ये वर्ब होती तो क्या इसके पहले कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं होती? होती ऑब्वियसली, तो नहीं है, तो इस वर्ब से तो कैंसिल हो गया। अब दो बचते हैं, या तो ये जीरंड है या तो ये एडजेक्टिव है। अभी आते हैं, दोनों के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो इन दोनों में से कोई एक चीज है, अभी उसको तो हम डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन एक चीज तो क्लियर होगी ना, ये सो ये वर्ब है, क्लियर। अगर ये वर्ब है तो इसको करने का काम किसने किया, मतलब इसको देखने का काम किसने किया, ये एक्शन परफॉर्म किसने किया? शी ने। तो शी क्या बनेगी यहाँ पे? सब्जेक्ट। अब जरा देखो, अब यहां पर she saw a singing parrot. अब जरा खुद सोचकर देखो कि उसने क्या देखा, उसने गाना, मतलब कि सिंगिंग का मतलब होता है गाना गाना, उसने गाना गाना देखा या फिर एक पैरेट देखा? ऑब्वियसली इसका जवाब तो पैरेट ही है, उसने एक पैरेट देखा है, तो ये ऑब्जेक्ट बनेगा। तो यहां पर इसका क्या करेंगे, ये ऑब्जेक्ट बनेगा, नाउन है। अब यहां अगर आप इसको, होता है ना कि कई बच्चे होते हैं अड़ जाते हैं, कहते हैं कि नहीं सर हमें तो इसको जीरंड ही बनाना है, इसको नाउन बनाना है। मेरे को एक बात बताओ, अगर इसको नाउन बना लेते हो, दिक्कत मैं बता देता हूँ ना दिक्कत क्या आती है। अगर आप इसको नाउन बना लेते हो, इसको जीरंड कहा तो नाउन बनाना पड़ेगा, और नाउन के आपको पता है कि पांच काम होते हैं, सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट बनना, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना, ये पांच काम कर रहा होता है और इसको हमें एक काम पकड़ाना पड़ेगा। अब वर्ब है, वर्ब का हमें यहाँ पर ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। अगर यहाँ पर इस नाउन, इसे नाउन बनाया, एक ये नाउन आया हुआ, दो दो नाउन एक साथ कैसे आए हुए हैं भाई? आ सकते हैं, लेकिन उन दोनों को कंडीशन होती है ना कि दो नाउन एक साथ ला रहे हो तो बीच में कंजंक्शन लेकर आओ उनको जोड़ने के लिए, तो वो वाली चीज नहीं है। अब यहाँ पर इसको नाउन बनाओगे, इसको फंक्शन डिफाइन करोगे तो इसको क्या फंक्शन डिफाइन करोगे, तो दिक्कत होती है ना। सबसे मेन इंपॉर्टेंट दिक्कत तो ये कि दो नाउन को जोड़ने के लिए यहाँ पर कंजंक्शन नहीं है, और दूसरी उसके बाद दिक्कत आती है कि मीनिंग नहीं बनेगा यहाँ पर।
तो ये दोनों चीजें आ रही है, तो इससे ये पता चल रहा है कि यहाँ पर ये जीरंड नहीं है। तो ये क्या है, ये एडजेक्टिव है। जरा देखो एडजेक्टिव कैसे है, यहाँ पर इस पैरेट, इस तोते की विशेषता इस सिंगिंग ने बताई या नहीं बताई? भाई कैसा तोता देखा उसने? अरे बोरिंग तोता था, गाता हुआ तोता था या चुपचाप बैठा हुआ तोता था? अरे गा रहा था वो। She saw a singing parrot, उसने तोता देखा, कैसा तोता था? वो गा रहा था, गाता हुआ तोता देखा। इस वर्ड ने इस पैरेट के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन दे दी, उसको हम एडजेक्टिव बोलेंगे, ये एडजेक्टिव कहलाएगा और यहां पर हम इसको बोल देंगे Present Participle. उम्मीद करता हूं कि दोनों सेंटेंस समझ में आए होंगे। देखिए जीरंड, यहां पर ये जो जीरंड बना है ना, काफी सारे बच्चों के दिमाग में ये भी चल रहा होगा सर आपने इसको एक, अ, जीरंड बनाया, इसका मतलब क्या बना, अ, इस सेंटेंस की हिंदी क्या होनेगी। देखिए उसने शुरू कर दिया गाना गाना, उसने शुरू कर दिया गाना गाना क्लास में। कोई होता है ना, किसी ने कोई अगर, अ, जीरंड और Infinitive का हम यूज कहाँ करते हैं इसको समझ लीजिए। वैसे भी इसके लिए एक सेपरेट, अ, मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा, आपको अच्छे से समझाऊंगा कि जीरंड और, अ, Infinitive में फ़र्क क्या है। देखिए कोई भी अगर आपको होता है ना कि किसी ने एक्शन शुरू कर दिया, कोई एक्शन पसंद होता है, जैसे मैंने कहा यार मुझे तो खेलना पसंद है, वो खेलना कुछ भी हो सकता है, मुझे क्रिकेट या फुटबॉल या वॉलीबॉल, मुझे कोई भी खेल पसंद है, लेकिन मुझे खेलना पसंद है। खेल से कोई लेना देना नहीं है कि मुझे क्या नहीं है क्या पसंद है, मुझे सिर्फ खेलना पसंद है, मुझे खिलवा लो। तो I like playing, I like playing, मुझे खेलना पसंद है। तो वहां पर प्लेइंग उन्हें एक तरीके से एक एक्शन को एक ऑब्जेक्ट के तौर पे यूज करना है, एक एक्शन को एक ऑब्जेक्ट के तौर पे यूज करना है और उसको ऑब्जेक्ट बनाने का काम ये सिर्फ इस जीरंड के माध्यम से हो सकता है। तो इसके लिए हम जीरंड लगाते हैं। तो ये वही है, यहां पर उसने एक एक्शन शुरू कर दिया, एक एक्शन शुरू कर दिया। तो यहां पर इस एक्शन को शुरू करने के एक तरीके से ऑब्जेक्ट दिखाना था, तो इसे जीरंड बनाना पड़ा। उम्मीद है आप लोगों की चीजें क्लियर हो, क्लियर हुई होंगी। देखिए ये लेक्चर उन लोगों को ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा जिन्होंने पिछली वीडियोस देख रखी है। मैंने वहां पर आप लोगों को ये ब्रेक, ये सारी चीजें कराई हैं, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में एनजी कैसे बनता है, एक एक चीज अच्छे से एक्सप्लेन करके दिया है मैंने। एडजेक्टिव क्यों नहीं बनेगा, एडजेक्टिव का लेक्चर जाके देखिए, आपको वहां पर समझ में आएगा क्यों नहीं बन रहा है। यहाँ पर बहुत सारी चीजें मैंने कराई हैं। अब अगर आप सीधे ही आकर ये वीडियो देख रहे हो तो बहुत डिफिकल्ट है। इवन अगर आप लोगों ने इंग्लिश पहले से सीख रखी है तो शायद आप लोगों को समझ में आ रही होगी। अगर कुछ भी नहीं देख रखा, आप बिल्कुल बेसिक हो, तो भाई ये वीडियो तो ऐसे होगा कि सर में दर्द कर देगी। फिर वही होता है कि यार इंग्लिश समझ में नहीं आ रही। देखिए शुरुआत करिए शुरू से एकदम, एक ऐसा नहीं है कि कहीं भी कोई भी वीडियो देखने पहुंचो। तो यहां पर आइए अगले सेंटेंस पे, दो सेंटेंस हो जाते हैं हमारे पास, अगले सेंटेंस पे आते हैं हम। अगला जो सेंटेंस है, she started, she started singing a song. अब यहां पर आते हैं, वर्ब क्या है? ऑब्वियसली ये वाला और ये वाला सेंटेंस में आपको पता है कि वर्ब तो यहां पर ये स्टार्टेड ही है, सिंगिंग क्यों नहीं हो सकती ये आपको अच्छे से पता है। अब सब्जेक्ट क्या है? शी है। अब सवाल उठता है सिंगिंग और सॉन्ग, इसमें ये सिंगिंग क्या बनेगा और ये सॉन्ग क्या बनेगा, इनको हम कर लेते हैं। देखो सॉन्ग तो नो डाउट हर एक को पता है नाउन है। अब नाउन है, कोई ना कोई काम करेगा, पांच काम इससे करवा लेंगे हम, टेंशन नहीं लेने का उसका। अब बात आती है सिंगिंग को क्या बनाएंगे। दो ऑप्शन है इसके पास, सिंगिंग के पास दो ऑप्शन बोले तो कौन कौन से, एक तो है जीरंड का और एक है एडजेक्टिव का। दो ऑप्शन है इसके पास, इस सिंगिंग को दो ऑप्शन बचे हुए हैं इसके पास। होता ना कौन बनेगा करोड़पति में, मतलब समझो इनके पास तीन थे, एक तो हमने हटा दिया, दो बचे हुए हैं। देखो अब ये क्या बनेगा। अब आते हैं एक एक करके इसको देख लेते हैं। अगर इस वर्ड को आप एडजेक्टिव बनाते हो, अगर आपने इस वर्ड को एडजेक्टिव बनाया तो ऑब्वियसली ये कहेगा कि भाई मुझे अगर एडजेक्टिव बना रहे हो तो मुझे कोई ऐसा नाउन दो जिसके बारे में मैं बता सकूं। देखिए यहां पर इसको आपने एडजेक्टिव बनाया, ये ऑब्वियसली इसको क्वालिफाई कर रहा था नहीं कर रहा था पैरेट को, भाई कैसा तोता था, गाता हुआ तोता था। लेकिन इस सिंगिंग ने इस सॉन्ग की क्या विशेषता बताई भाई, गाता हुआ सॉन्ग, गाना अपने आप को कैसे गा सकता है? अरे गाना तो बोरिंग हो सकता है, इंटरेस्टिंग हो सकता है, शॉर्ट हो सकता है, लेंथी हो सकता है, रोमांटिक हो सकता है, मतलब होता है ना सैड सैड सॉन्ग हो सकता है। तो ये वाले जो वर्ड हैं वो तो सॉन्ग की विशेषता बता सकते हैं, लेकिन इस सिंगिंग ने इस सॉन्ग की क्या विशेषता बताई? सिंपल सी एक क्लियर कॉन्सेप्ट है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इस चीज के अंदर। अगर कोई वर्ड अगर नाउन के बारे में बता रहा है तो सिंपल बोलो भैया वो एडजेक्टिव है। ये वर्ड इसके बारे में बता नहीं रहा तो इसको एडजेक्टिव कैसे बोल दोगे? क्लियर इतनी चीज तो। अब ये एडजेक्टिव नहीं है तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा नाउन, मतलब ये नहीं जीरंड बनेगा, ये तो कट गया ना, लीक से बाहर ही हो गया, ऑप्शन ही कट गया, ये तो बचा क्या, ये जीरंड बचा, जीरंड बचा तो इसको नाउन बोलना पड़ेगा। अब यहां पर आती है सर अभी आपने बोला ये ये यहां पर इस वाले सेंटेंस में सर आप इसको नाउन नहीं बना रहे थे क्योंकि कहा था कि आपने दो नाउन बना देंगे तो दो, दोनों को जोड़ने के लिए क्या चाहिए, कंजंक्शन चाहिए। सर ये कैसे हो गया, ये ये नाउन यहां पर और ये नाउन यहां पर, ये दो नाउन कैसे ला दिया आपने? तो मैं कहा रुको रुको जरा, एकदम से चीजें नहीं आएंगी, आएंगी लेकिन इसी वीडियो में धीरे धीरे चीजें क्लियर होंगी। एक माहौल बनने दो, इंटेंशन मतलब कि होता है ना टेंशन वाला माहौल बनने दो, क्यूरियोसिटी जगने दो अपने दिल के अंदर, अपने मन के अंदर कि क्या है क्या नहीं है। तो यहां पर मैंने आप लोगों को कहा देखिए एडजेक्टिव तो बन नहीं सकता, वर्ब हो नहीं सकता, बचा क्या जीरंड, जीरंड बनाना पड़ेगा, जीरंड बनाना पड़ेगा तो नाउन बनेगा। अब नाउन बनेगा तो ये भी नाउन बना और ये भी नाउन बना सॉन्ग। सर अब क्या है, क्या दिक्कत है बताओ जरा। देखो ये सिंगिंग इस स्टार्टेड वर्ब का रिसीवर है। भैया मुझे बताओ उसने क्या शुरू कर दिया, उसने गाना गाना शुरू कर दिया। अरे she started singing, she started singing, उसने गाना गाना शुरू कर दिया। अब यहां पर ये जो सिंगिंग है वो इस स्टार्टेड वर्ब का ऑब्जेक्ट है, ये बनेगा ऑब्जेक्ट। ओके सर, तो सर ये सॉन्ग क्या बनेगा? ये भी तो नाउन है। आपने कहा था दो नाउन एक साथ नहीं आ सकते, कंजंक्शन चाहिए यहाँ पे, तो कंजंक्शन भी नहीं है, ए आर्टिकल है। देखिए ये आर्टिकल आप लिख लेना, मैंने लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा ही गिचपिच गिचपिच हो जाती है। अभी आप देख ही रहे हो काफ़ी सारा मतलब मटेरियल मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो इस ए एन दा को मैं नहीं लिखने वाला हूँ, ये अपनी तरफ से लिख लेना। ये ए एन दा तीन आर्टिकल होते हैं, अभी इसके बारे में डिस्कस करेंगे कि कहाँ यूज़ करते हैं, वो एक अलग से लेक्चर आएगा। अब यहाँ पर आते हैं, सर ये दो नाउन एक साथ कैसे आए हुए हैं, जरा आओ जरा मैं बताता हूँ। यहाँ पर आओ, ये क्या लिखा हुआ है? Semi Verb. अरे क्या लिखा हुआ है? Semi verb. Semi verb का क्या मतलब होता है? अर्ध वर्ब। अर्ध वर्ब बोले तो अर्ध क्रिया। अरे मुझे बताओ ऑब्जेक्ट कौन रख सकता है? अरे भैया सर क्रिया ही रख सकती है, यानी वो भी रख सकती है, वही अपने लिए सब्जेक्ट रखेगी, वही अपने लिए ऑब्जेक्ट रखेगी। बात तो सही है। तो मुझे बताओ ये जो सिंगिंग है वो बना हुआ किससे है? सर बना हुआ तो ये वर्ब से है। कैसे पता चला? अरे यहाँ देखा नहीं सर आपने, ये देखो आपने कहा था ये तीन काम करता है तो वर्ब से ही तो बना हुआ है। बहुत सही। अगर ये वर्ब से बना हुआ है तो मैं ये नहीं कह सकता कि अगर वर्ब से बना हुआ है तो आधे गुण तो इसके पास इस वर्ब के होंगे, तो इसीलिए तो इसको Semi Verb बोला जाता है। आधे गुण तो रखेगा ना ये, भैया ये वर्ब से बना हुआ है तो आधे गुण रखेगा, तो इसलिए इसको Semi Verb बोला जाता है। और आधे गुण वर्ब के होने के कारण ये अपने लिए क्या रख सकता है? अपने लिए ऑब्जेक्ट रख सकता है। तो ये जो सॉन्ग है वो बनेगा जीरंड का ऑब्जेक्ट। भाई सिंपल सी बात है, ये जो सिंगिंग का ऑब्जेक्ट मतलब कि जो सॉन्ग है वो सिंगिंग का ऑब्जेक्ट बनेगा। क्यों? क्योंकि सिंगिंग जो है वो वर्ब से बना हुआ है और इसके पास इसके आधे गुण होने के कारण ये Semi Verb कहलाएगा और अपने लिए ऑब्जेक्ट रख सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप भले ही स्पीकिंग करो, आप भले ही रीडिंग करो, आप भले ही राइटिंग करो, ये वाला कॉन्सेप्ट आप लोगों के बहुत काम आने वाला है कि जीरंड को कैसे यूज करना है, उसको समझना कैसे। इवन देखिए आप लोगों को अगर जीरंड Present Participle नहीं पता होगा तो जब आप अखबार पढ़ रहे होगे या फिर कोई भी नॉवल पढ़ रहे होगे या फिर कुछ भी चीज़ पढ़ रहे होगे तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी आती है कि ये समझ में नहीं आया, ये चीज़ क्या है, इसको ऊपर से गया। अगर आप थोड़ा बहुत अगर इनको ब्रेक करके पढ़ने की शुरुआत करें तो चीज़ें समझ में आ जाती हैं, अरे हाँ ये चीज़ लिखी हुई है, इसके बारे में बात हो रही है। तो वो वाला ये जो कॉन्सेप्ट है बहुत यूजफुल है आपका हर एक चीज़ में, अंडरस्टैंडिंग बढ़ाएगा बहुत ज़्यादा, ये स्पीकिंग में बढ़ाएगा, लिसनिंग में बढ़ाएगा, रीडिंग में बढ़ाएगा, राइटिंग में बढ़ाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़। और हमारे ग्रामेटिकल में तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये तो। तो ये सिंग सॉन्ग जो है वो इस सिंगिंग का ऑब्जेक्ट बन गया। अब होता है ना कि सर हम ये सॉन्ग को ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते क्या? तो भाई सिंगिंग को क्या बनाओगे, सिंगिंग को क्या बनाओगे? भाई कोई इंसान सॉन्ग को कैसे शुरू कर सकता है? सॉन्ग को तो ऐसे शुरू कर सकता है अगर किसी मतलब कि फ़ोन में है और फ़ोन में उसने प्ले बटन दबा दिया और सॉन्ग स्टार्ट हो गया, लेकिन वैसी वाली तो कोई कंडीशन नहीं है ना यहाँ पे।
तो इन चीज़ों से हमने देखा यहाँ पर सिंगिंग तो नाउन बनेगा, ये ऑब्जेक्ट बनेगा स्टार्टेड का, और सॉन्ग इस सिंगिंग का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। क्लियर हुआ? इसे जीरंड, ऑब्जेक्ट ऑफ जीरंड कहेंगे। इतना ध्यान रखना इस चीज़ को। तो यही चीज़ मैं समझाना था। अब आगे आते हैं, अगला जो सेंटेंस है ये हिंदी में होती है, पहले की हिंदी है, उन्होंने, उसने गाना शुरू कर दिया क्लास में, उसने देखा एक गाता हुआ तोता, उसने गाना शुरू कर दिया एक सॉन्ग। अब यहाँ पर है she wants to watch a movie. अब यहाँ पर आओ, वर्ब क्या है, मेन वर्ब ही है वांट्स। भैया कौन चाहता है, शी चाहती है, तो शी बनेगी सब्जेक्ट। अब आते हो she wants what, वो क्या चाहती है, अरे वो देखना चाहती है, टू वॉच। ये आई प्रीपोजिशन और उसके साथ लिखा हुआ एक वर्ड, इसको ये है वर्ब की। तो ध्यान रखना जब भी टू के साथ वर्ब की बेस फॉर्म आ जाए, वो जब भी वर्ब के साथ, जब भी टू के साथ वर्ब की बेस फॉर्म आ जाते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, Infinitive. ध्यान होगा नहीं होगा कि मैंने आप लोगों को कराया था तीन काम करते हैं, मैंने आप लोगों को कहा था कि एक ही काम करवा रहा हूँ नाउन बनने का, तो यहाँ पर ये जो इसको ध्यान रखना, ये जो है ये इन्फिनिटी है। अगर ये इन्फिनिटी है तो यहाँ पर ये नाउन बना हुआ है, नाउन बना हुआ है तो ये वांट्स का ऑब्जेक्ट है यहाँ पर। She wants what, she wants to watch, क्या चाहती है, वो देखना चाहती है। देखना क्या चाहती है भैया, वो मूवी देखना चाहती है, तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट किसका, इस इन्फिनिटी का। अरे भैया क्यों, क्योंकि ये जो इन्फिनिटी है ये बना हुआ किससे है, यहाँ पर देखो वर्ब की बेस फॉर्म, Semi Verb, अर्ध वर्ब, ये भी अर्ध वर्ब है, तो अपने लिए ऑब्जेक्ट रख सकता है ये। तो she wants to watch, she wants to watch a movie, यहाँ पर ये मूवी जो है ये बनेगा इट्स वांट्स टू वॉच, यानी इस इन्फिनिटी का ऑब्जेक्ट। तो ये है Semi Verb, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अभी टेंशन ना लो, ये चीजें नहीं आई हैं तो एक और प्रैक्टिस आएगी, ये रही आपके सामने। अब आप लोगों को करना क्या है, अब मैंने आप लोगों को समझा दिया कि ऐसे ऐसे सेंटेंस ब्रेक होंगे, तो फट दनी से वीडियो पॉज करिए और इन सेंटेंसेस को ब्रेक करिए। बहुत आप लोगों को मतलब जानने को मिलेगा कि कैसे चीजें हो रही हैं और इंग्लिश में बहुत ज्यादा आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी। तो करिए पॉज वीडियो। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने वीडियो पॉज की होगी। देखिए पहली जब मैंने पहली बार जब वीडियो पॉज करवाई थी इस वीडियो में, तो आप लोगों को दिक्कत आ रही होगी, सर ये क्या है, ये समझ नहीं आ रहा। उम्मीद करता हूं कि अब आप लोगों को दिक्कत तो आई होगी, बहुत अच्छी चीज़ है, अगर दिक्कत आ रही है तो आप सीखने की राह पर हो। आपको दिक्कत नहीं आ रही तो मतलब आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे से सीख चुके हो, ये हो सकता है। और एक होता है ना कि कईयों को दिक्कत आती ही नहीं है <laughs> क्योंकि वो सीख ही नहीं रहे होते हैं। दिक्कत आना एक अच्छी चीज़ है, वो आप लोगों की प्रोग्रेस में ही आते हैं, मतलब कि आप उससे सीख रहे हो, कुछ करने गए तो तभी दिक्कत आती है। घर पे बैठे हुए इंसान को क्या दिक्कत आएगी भैया? क्लियर? आओ, पहला सा सेंटेंस है Sonali is watching, watching, watching a movie. अब यहाँ पर इज और वॉचिंग, अब यहाँ पर आते हैं, इसमें सेंटेंस में वर्ब क्या है। आपको पता है ये जो इज है ये बी की फॉर्म है, बी की फॉर्म है ना, is am are was were been being, आठ फॉर्म थी, मैंने आप लोगों को गिनाया था। फर्स्ट लेक्चर था, मैंने जब ग्रामर करानी आपको स्टार्ट की थी, फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको बी की फॉर्म करवाई थी और तब से करवाता ही आ रहा हूँ। फिर भी एक बार और फिर से रिपीट कर लेते हैं। देखिए बी की फॉर्म कौन सी होती है, इज, एम, आर और बी, ठीक है। ये फर्स्ट फॉर्म होती है, इसकी सेकंड फॉर्म होती है वॉज वर, इसकी थर्ड फॉर्म होती है बी, और ये जो लास्ट फॉर्म है इसकी बी। क्लियर। अब मैंने आप लोगों को कहा था ये जो बी है वो दो काम कर सकती है। दो काम बोले तो एक तो ये मेन वर्ब बन सकती है और ये क्या है हेल्पिंग वर्ब बन सकती है। क्लियर। और जब ये मेन वर्ब बनती है तो मैंने कहा था ये जब जब भी मेन वर्ब बनेगी इसको बोलेंगे लिंकिंग वर्ब, और इसके बाद आते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, जो सब्जेक्ट के बारे में बताते हैं। अब देखिए इतना सारा कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को करवा दिया है। अब ये सीधा मैं इसको यूज करूंगा यहां पर, अब जो नहीं देख रहे होंगे उनको ये समझ नहीं आएगा। अब यहां पर आते हैं, Sonali is watching a movie. अब यहाँ मैंने आप लोगों को थोड़ी देर पहले करवाया कि वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीन काम करती है। वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीन काम करती है। कौन कौन से तीन काम भाई, फिर से देख लो। एक तो वर्ब बनने का, एक एडजेक्टिव बनने का, एक नाउन बनने का। अब आओ जरा इस पे, क्या ये नाउन है? चलो नाउन बना के देख लेते हैं। सर अभी आप लोगों ने आपने कहा ना कि नाउन बन सकता है, चलो पहला काम इसको नाउन बनाने का कर लेते हैं। ये नाउन बनाया यानी इसको जिरंड बना दिया हमने। अगर इसको जिरंड बना दिया, ये नाउन बना दिया, तो वर्ब क्या बनेगी? ये इज बनेगी। सर कैसे बन सकती है? मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया ना, ये बी की फॉर्म दो काम कर सकती है, एक तो मेन वर्ब बनने का और एक हेल्पिंग वर्ब बनने का। ये मेन वर्ब बन गई, तो यहाँ पर ये मेन वर्ब बन गई, यहाँ पर मैं वर्ब लिख लेता हूँ, ठीक है। अब ये मेन वर्ब बन गई, ये सोनाली क्या है, यहाँ पे सब्जेक्ट है। और मैंने कहा जब भी ये मेन वर्ब बनती है इसके बाद आते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कौन होते हैं? जो सब्जेक्ट के बारे में बताते हैं। अब ये वॉचिंग, इसको नाउन बनाया तो ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनेगा, और ये मूवी जो है वो आप कोशिश करेंगे इस इस वॉचिंग का आप क्या बना दोगे, इस वॉचिंग का ऑब्जेक्ट बनाने की कोशिश करोगे इस मूवी को। जितना आपकी समझ से है, मैंने आपकी तरफ से करके देखा है। चलो जरा देखो इसमें दिक्कत क्या आती है। अगर आप लोगों ने इसे नाउन बनाया, इसे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनाया, तो मुझे एक बात बताओ, ये सोनाली की विशेषता क्या बता रहा है? क्या है? सोनाली इज वॉचिंग। अरे सोनाली देखती हुई, क्या देखती हुई भाई? Sonali is teacher, Sonali is a teacher, Sonali is smart, ये वाली जो चीजें होती हैं वो तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर देती है, जो सब्जेक्ट के बारे में बता रही है। इस वॉचिंग ने इस सोनाली के बारे में बताया क्या? अरे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता वो है जो सब्जेक्ट के बारे में बताए। ये वॉचिंग क्या बता रहा है इस सब्जेक्ट के बारे में? कुछ भी नहीं बता रहा। जब कुछ भी नहीं बता रहा, एक तरीके से आप इसको नाउन बना रहे हो, अगली बार एडजेक्टिव रख के देख लो, ये एडजेक्टिव क्या विशेषता बता रहा है सोनाली के बारे में? कुछ भी नहीं बता रहा है यहाँ पे। तो इन चीजों से देखा तो ना तो ये नाउन है ना ये एडजेक्टिव है, तो यहां पर हमने इसको गलत तोड़ा है। तो गलत तोड़ा है तो इसको सही कैसे करेंगे? आओ जरा इसको सही कर लेते हैं।
यहाँ पर अगर हमने इसको ना सब्जेक्ट बने, ये ना तो ये एडजेक्टिव बना, ना ये नाउन बना, तो बनेगा क्या? तो ये बनेगा वर्ब। और ये क्या बनेगा? ये हेल्पिंग वर्ब बनेगा। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के अंदर है ये सेंटेंस। सोनाली क्या है यहाँ पे? सब्जेक्ट है। Sonali is watching a movie. Sonali क्या देख रही है? मूवी देख रही है, तो ये ऑब्जेक्ट है वर्ब का, ये आर्टिकल है। जस्ट सिंपल, ये वर्ब बन गया यहाँ पर। आ गया हो जरा। The news was very shocking, जो न्यूज है वो बहुत ज्यादा शॉकिंग है। क्या है? शॉकिंग। तो वॉज द न्यूज, न्यूज यहाँ पर द आर्टिकल है, ये तो आपको पता ही है। न्यूज यहाँ पे सब्जेक्ट है, वॉज क्या है यहाँ पे? मेन वर्ब है। अब इसको क्यों नहीं बना सकते भैया? अब देखो कोई चीज कंटिन्यूटी में होती है ना, तो समझो उसमें एक एक्शन हो रहा होता है। यहाँ पर वो देख रही है, इसमें एक्शन कंटिन्यूटी में एक टाइम पीरियड चलता है, उसमें एक टाइम चल रहा होता है। इसमें शॉकिंग में क्या टाइम चल रहा है? कॉन्टिन्यूस तो उसमें बोलेंगे ना जिसमें कुछ टाइम तो लगा हो। अरे शॉकिंग में टाइम क्या लगा? खैर ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये टाइम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस वाले कॉन्टिन्यूस को कैसे पहचानेंगे, ये हम टेंस का जब लेक्चर आएगा वहां पर भी बहुत अच्छे से करेंगे। लेकिन इतना समझो ये जो शॉकिंग है यहाँ पर वर्ब नहीं है, एक तो ये चीज। अब ये वर्ब नहीं है तो यहाँ पर ये दो बनेंगे, एडजेक्टिव या नाउन। यहाँ पर ये एडजेक्टिव है। कैसे एडजेक्टिव है? क्योंकि ये आपको पता है वोज, ये रही वोज किसकी फॉर्म है? बी की। ये मेन वर्ब बनी हुई है तो ये क्या बनेगी? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आएंगे इसके बाद। तो ये शॉकिंग जो है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। शॉकिंग जो है वो न्यूज़ के बारे में बता रहा है। कैसे बता रहा है? अरे भैया कैसी न्यूज़ थी? शॉकिंग थी, हैरान करने वाली न्यूज़ थी। इस वर्ड ने इस न्यूज़ के बारे में बताया। तो यहाँ पर ये वेरी क्या कर रहा है? इस शॉकिंग के बारे में बता रहा है। ये रहा एडजेक्टिव, एडवर्ब, सॉरी एडवर्ब है ये। एक ऐसा वर्ड जो एडजेक्टिव के बारे में बता दे उसे एडवर्ब बोलते हैं। देखिए बहुत सारे कॉन्सेप्ट फिर से आ रहे हैं ना, एडजेक्टिव, एडवर्ब, प्रीपोजिशन, ये वाली चीजें। अगला सेंटेंस पे आते हैं। रोहन स्टॉप्ड स्मोकिंग। तो वर्ब क्या है? देखिए स्मोकिंग यहाँ पर क्या हो सकता है? फिर से वही आपके सामने क्या वर्ब, एडजेक्टिव, नाउन, इन तीनों में क्या बनेगा? वर्ब बनेगा। कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो वर्ब नहीं बनेगा। एडजेक्टिव बनेगा, इसके बाद कोई नाउन प्रोनाउन नहीं है तो एडजेक्टिव नहीं है, तो बचा क्या? जीर्ण बचा। जीर्ण बचा तो क्या बनेगा? नाउन बनेगा। नाउन बनेगा तो ये स्टॉप क्या बनेगी? वर्ब बनेगी। और ये स्मोकिंग क्या बनेगा? इस वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा। और रोहन क्या बनेगा? सब्जेक्ट बनेगा। लो भैया क्लियर, इतना आसान है। आगे जरा देखो, ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, gerund, present participle, past participle, infinitive, बच्चे बहुत डरते हैं इस चीज़ से। हम रोज अब जितने भी सेंटेंस आएंगे, अब इसके बाद जैसे प्रोनाउन स्टार्ट करूंगा, रिलेटिव प्रोनाउन, उसके अंदर ये बार बार आएगा। आज ऐसा नहीं है कि इस वीडियो के अंदर आ गया तो अगली वीडियो के अंदर नहीं आएगा, ये बार बार रिपीट होगी ताकि आप लोगों के दिमाग में बहुत अच्छे से ये चीज़ बैठ जाए, आप इंग्लिश को बहुत अच्छे से समझने लग जाएं। इस चीज़ को बार बार यूज़ करने वाला हूँ मैं। ऐसा नहीं आज हो गया तो सर आज नहीं आया क्या मुझे फिर नहीं आएगा, अरे हंड्रेड परसेंट आएगा, आप बने तो रहिए साथ में। और बनने के नाम पे आप लोगों की पीडीएफ मिल जाएगी भैया, तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को, अच्छा पढ़ा ही रहे हैं तो, और लाइक कर देना वीडियो को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर भी कर देना। और टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। देखिए बीच में एडवर्टाइजमेंट करनी पड़ रही है क्योंकि लास्ट तक बच्चे भाग जाते हैं।
तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिलेगा आपको, पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक है, फेसबुक ग्रुप का, फेसबुक पेज का, जाकर ज्वाइन करिए और सपोर्ट करिए भाई। अब आओ, he caught the running train, verb क्या है? रनिंग तो नहीं हो सकती ना, इसमें तो चीज़ क्लियर होगी, वर्ब तो नहीं हो सकती। अब दो चीज़ बचेंगी, या तो ये जीरंड बचेगा या फिर ये एडजेक्टिव बचेगा, डिस्कस कर लेंगे। तो वर्ब क्या है? वर्ब यहाँ पर कोट है, तो यहाँ पर ये वर्ब है भाई, ही क्या है? सब्जेक्ट है। अब बताओ जरा मुझे, क्या पकड़ा उसने? उसने रनिंग पकड़ा या ट्रेन पकड़ी? अरे सर रनिंग कैसे पकड़ सकता उसने तो ट्रेन पकड़ी, तो ट्रेन क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा। ये रनिंग क्या है? अरे रनिंग इस ट्रेन के बारे में बता रहा नहीं बता रहा? अरे कैसी ट्रेन थी? रनिंग, दौड़ती हुई ट्रेन, चलती हुई ट्रेन। तो यहाँ पर इस वर्ड ने इसके बारे में बता दिया, तो जीरंड तोड़ना है, ये तो एडजेक्टिव है, Present Participle बोल देंगे इसको, ये द आर्टिकल है। क्लियर हुआ? अब उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों की सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, और नहीं हो रही हैं तो कमेंट बॉक्स रहा है उसमें लिखो, समझाता हूँ मैं अलग से फिर से। आगे लास्ट जो सेंटेंस है इसको और देख लेते हैं। Amit likes teaching English, Amit likes teaching English. अब यहाँ पर वर्ब क्या है? देखिए टीचिंग तो हो नहीं सकती, तो वर्ब क्या बनेगी? लाइक्स। भाई कौन पसंद करता है? अमित। अमित क्या बनेगा? सब्जेक्ट। अरे क्या पसंद करता है अमित? अमित इंग्लिश पसंद करता है या अमित पढ़ाना पसंद करता है? दोनों में टेंशन है। अगर आप यहाँ पर इसको देखिए, वर्ब से तो नाता कट गया ना, ये बनेगा या तो जीरंड या तो ये एडजेक्टिव। अगर आप इसको एडजेक्टिव बनाने की कोशिश करोगे तो इस इंग्लिश की विशेषता बतवानी, बतलानी पड़ेगी इसे। ये तो ये टीचिंग इंग्लिश की कैसी विशेषता बताएगा यार, पढ़ाती हुई इंग्लिश कौन सी इंग्लिश होती है भाई? तो यहाँ पर इससे चीज़ तो क्लियर हो रही है ना, ये यहाँ पर एडजेक्टिव नहीं है, तो बचा गया ये जीरंड बचा, तो ये नाउन बनेगा। नाउन बनेगा तो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट इसी को बनाना पड़ेगा। सर ये इंग्लिश क्या करें, इंग्लिश का क्या बनाए? अरे रहा ना इंग्लिश, इस इंग्लिश को बनाओ इस टीचिंग का ऑब्जेक्ट, यानी जीरंड का ऑब्जेक्ट। तो ये सारा कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को फिर से करवा दिया जो अभी यहाँ पर, यहाँ पर देखा था। तो ये था Semi Verb पार्ट टू। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आप लोगों के लिए इंग्लिश को समझने के लिए। बहुत सारे कॉन्सेप्ट इससे क्लियर होने वाले हैं, एरर अच्छे से क्लियर होंगे इससे। और जब आप एरर करोगे तब आप लोगों को समझ में आएगा ये चीज़ क्यों हुई, विद लॉजिक, ना कि कोई रट्टाफिकेशन, ना कोई रूल होगा। तो ये था आज के लिए। अरे कहाँ गया, थैंक यू. हाँ, तो ये बस आज के लिए था। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो कमेंट करिए, बताइए कि कैसा लगा, और लाइक करिए वीडियो को, सब्सक्राइब करिए चैनल को, शेयर करिए दोनों को। और पीडीएफ के लिए तो मैं आप लोगों को बता ही चुका हूँ कि कहाँ आपको पीडीएफ मिलने वाली है, तो बने रहिए। और जिन्होंने नहीं देखी है तो पिछली जाके वीडियो सारी देख लीजिए, एक अलग से playlist मैंने बना रखी है। तो thank you for watching this video.